Yamaha की F Z S version four का मेरा वीडियो जो रिव्यू वाला था वो काफ़ी ज़्यादा लोगों को पसंद आया था। उस केस में हुआ क्या कि बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस थे कि इस गाड़ी के बारे में मैं एक full review दूं। मैंने जितना पॉसिबल हो सकता था उस वीडियो में मैंने सारे रिव्यूज़ को दे दिए, बट अभी जो इस बाइक के बारे में जो मुझे बताना है वो इस video में कंटिन्यू करूंगा, जिसमें सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि Yamaha की सर्विस क्वालिटी कैसी है। बहुत ज़्यादा यहाँ पर धूप है तो वीडियो क्वालिटी अगर आपको थोड़ी गड़बड़ लगेगी तो मैनेज कर लीजिएगा प्लीज़। मैंने Yamaha की अपनी 2nd Service करा ली है। फर्स्ट सर्विस में तो मैं रिव्यू नहीं देना चाहता था कि बहुत कुछ करना नहीं होता है, शायद मोबिल वगैरह चेंज करते हैं, बट 2nd Service में असली पता चलता है कि Yamaha ने किस लेवल की क्वालिटी दी है हमारी सर्विस में। मैं पूरा व्लॉग नहीं बना पाया क्योंकि वहाँ पे शायद अलाउ नहीं था और मैं पूछना भी नहीं चाहता था उनसे, लेकिन जितना पॉसिबल हो सकता था मैंने मतलब ऑन the way जो भी शूट मैं कर पाया वो मैंने किया है। इस video में आपको जेन्युइनली बताऊंगा कि आपको जो है Yamaha की सर्विस जो है वो कैसी मिलने वाली है। बहुत सारे कमेंट्स ऐसे आए थे कि एक बार फिर से एक full review मैं दूँ इस बाइक का, लेकिन मैं ज़बरदस्ती का सिर्फ व्यूज़ के लिए एक एडिशनल वीडियो रिव्यू के लिए अलग से नहीं बनाना चाहता था। मैंने सब कुछ बता दिया था अपनी पिछली वीडियो में, तो आप समझ सकते हैं कि एक्स्ट्रा वीडियो बना के सिर्फ ऐसे जेन्युइनली आपको वही चीज़ें सुनने के लिए मिलती, तो फिर मैं अलग से एक वीडियो नहीं बनाना चाहता था। जैसा कि मैं आपको बाइक का ओडोमीटर दिखा दूं कि यहाँ पे मेरी बाइक लगभग 3633 किलोमीटर यानी कि 3600 किलोमीटर लगभग चल चुकी है। जब ये 3200 पे थी तब मैंने इसको सर्विस कराया था। एक बहुत ही अलग पॉइंट है जो कि Yamaha के सर्विस सेंटर पे मैंने जाके नोटिस करी, जो मैं बिल्कुल बताना चाहता हूँ आपको। क्या होता है एक मेजर डिफरेंस अगर आप एक Yamaha की बाइक लेते हैं या फिर अदर ब्रांड्स की बाइक लेते हैं। मैं उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में रहने वाला हूं और यहाँ मेरे शहर में अलग अलग ब्रांड्स की बहुत सारी कंपनियां हैं, यानी बाइक्स की, जैसे कि हीरो की हो गई, बजाज की हो गई, या फिर टीवीएस, या फिर बहुत सारी कंपनियाँ। मैंने Yamaha की सर्विस सेंटर में क्या अलग देखा जो कि और ब्रांड्स की कंपनियाँ नहीं दे पाती हैं, वो मैं पॉइंट आपको बिल्कुल बताना चाहता हूँ। मैं जब सर्विस कराने गया ना तो वहाँ पे बहुत सारे सर्विसमैन थे जो बाइक को सर्विस कर रहे थे। सर्विस के दौरान ये नोटिस कर पाया कि Yamaha की सबसे लो बजट जो बाइक है मोटरसाइकिल सेगमेंट में फ़िलहाल, वो है FZS। यानी कि जो उनका सर्विसमैन होगा ना, वो सबसे लो जो बाइक सर्विस कर रहा होगा वो है FZS। इसके बाद उसे MT मिलती होगी, आर वन फाइव मिलती होगी, या फिर स्कूटी की बात मैं नहीं कर रहा, वो अलग चीज़ है। यानी कि ये सबसे लो बजट बाइक है जो Yamaha फिलहाल शोरूम में खड़ी हो रही है। इससे जो उसका एक्सपीरियंस होगा वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि वो सबसे लो बजट बाइक Yamaha की जो सर्विस कर रहा है वो है FZS-V4। अब मान लीजिए आपने हीरो में एक्सट्रीम परचेस की है या फिर बजाज में आपने एन वन सिक्सटी परचेस की है। अब वही सर्विसमैन, मेरे यहाँ यही होता है कि वही सर्विसमैन जो बजाज की प्लेटिना या फिर सी टी एक सौ दस को सर्विस कर रहा है, वही आपकी एन वन सिक्सटी को भी सर्विस कर रहा होगा। अब इससे क्या होता है कि वो लगभग 10 बाइक सर्विस कर रहे हैं प्लेटिना और 2 या 3 बाइक सर्विस कर रहे हैं एन वन सिक्सटी। अब उससे उनका एक्सपीरियंस जो होता है ना वो थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है, ये बात आपको माननी पड़ेगी। सपोज करिए हीरो में आपने एक्सट्रीम ले रखी है, जो सबसे ज़्यादा स्प्लेंडर को सर्विस कर रहे हैं वही सर्विस करेंगे एक्सट्रीम को। इससे सर्विस क्वालिटी थोड़ी सी तो गिरती है अगर आप Yamaha से कंपेयर करेंगे तो।
तो जो सुपर बाइक्स या फिर आप ये कह सकते हैं कि जो बाइक खुद ही अपने आप को उनका लोअर सेगमेंट ही इतना ज़्यादा पावरफुल है, जैसे कि Yamaha की FZS-V4 है, तो इसका सर्विस मैन ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड होगा क्योंकि वो इस ये सबसे लो बाइक सर्विस कर रहा है। इसके बाद वो सीधे आर वन फाइव सर्विस करेगा या फिर एम टी सर्विस करेगा। भी मैंने इसको लगभग छः महीने इस बाइक को हो गया और जो भी चीज़ें थी मैंने वो आपको बता दी। और बाइक में जो भी दिक्कत है, अभी मुझे कुछ भी दिक्कत देखने के लिए मिली, सर्विस बहुत अच्छी मिल रही है। आप जब वहाँ पे जाएंगे तो मतलब भीड़ तो सबसे बड़ी चीज़ है कि भीड़ आपको नहीं मिलेगी। आप एनी डे जाइए, आपकी बाइक जल्द से जल्द आपको सर्विस होकर मिलेगी। अब फाइनली मैं आपको बता दूं कि अब बहुत सारे लोगों का ये था कि इस बाइक को लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। मैं सर्विस के दौरान गया तो वहाँ पे बाइक जो थी मेरी सर्विस हुई, वहाँ पे जो एग्जीक्यूटिव बैठे थे उन्होंने काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट करी, मतलब एक अच्छा वेटिंग हॉल भी था जहाँ पे एसी एयर कंडीशन वगैरह लगा था, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आई। मैं बहुत मज़े से हम लोग हमारी बाइक सर्विस हुई। आप जब चाहें उठ के जाके देख सकते हैं कि आपकी बाइक का मतलब कहाँ तक आपकी बाइक सर्विस हो पाई है या फिर नहीं हो पाई है। तो ये सारी चीज़ें परफेक्टली टिक थी वहाँ पर, आपको कोई दिक्कत नहीं है। अब जहाँ तक रिव्यू की बात हो गई, 2nd Service के बाद मेरी बाइक बहुत ज़्यादा ओपन हो गई है, यानी कि जो भी इसमें जो थोड़ा सा ग्रेसी चल रही थी बाइक, वो अब काफ़ी ज़्यादा एकदम मक्खन की तरह बाइक चल रही है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है, फ्लुएंट चल रही है। और अभी तक का जो मेरा रिव्यू है मैं आपसे यही कहना चाहूँगा, अगर अभी भी आप एक डेढ़ लाख के अंदर 150 सेगमेंट में बाइक देखना चाहते हैं, आप एक्स्ट्रा बजट नहीं लगाना चाहते हैं किसी चीज़ में, क्योंकि मैं अभी भी मेंशन करूँगा बहुत सारे लोग मतलब उसमें अलग अलग ओपिनियन दिए थे कि यार बाइक में पावर कम है, बाइक में फीचर्स कम है। आई सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि अगर आप एक्स्ट्रा पैसे देंगे दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, तो आपको फीचर्स मिलेंगे। टू बी ऑनेस्ट आपको एन वन सिक्सटी और अपाचे की फोर वी जो है वो आपको वो फीचर्स देगी। बट अगर आप दस पंद्रह हज़ार रुपये कम लगाना चाहते हैं, आपको एक अच्छी 150 सेगमेंट की रिलायबल बाइक चाहिए, go for FZS-V4। Video अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और, और भी कोई क्वेश्चंस होंगे, मैं सारे क्वेश्चंस का जवाब मैंने उस वीडियो में जो भी कमेंट्स आए थे मैंने सारे के जवाब दिए हैं। अगर आपका अभी भी कोई क्वेश्चन होगा तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं आपको जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा।